तभी आप लोगों को मैं हमारे स्कूल की मेस बोजन आल्या का दिर्शय दिखा दिता हूँ तो इस एड़ से वो वाइस बैठते हैं ये बच्चे लड़के आते हैं और बीच में ये जो हमारे टीचर से हैं स्टाफ के लिए उधर से लड़के आती हैं तो यहां से ये काउंटर है यहां से काउंकी भोजन बांटा जाता है नवद्धय वाले तीचर से को जानते हूँ जो नवद्धय में पड़े हुए हैं मेरे दोस्त कुछ अंदर का दुखा दे तो मैं यहां से भोजन बनता है यहां अंदर से हैं भोजन आले तो यहां पर देखो काउं कि 300-400 बच्चों के लिए बोजन बनता है यूटूब पर याइगा आप लोगों ही वीडियो करो काम करते रहां तो यह मारे कुछ ऐसी काम में लगे हुए तो यहां पीस फाई बगएरा हो रही है वह बाहरने के साथ हो मैं तो यह है हमारा ग्राउंड इदर यह कवर्डी ग्राउंड है यह वाला और यह भी भोजना लेजु मैंने अंदर से दिखाया जलते हैं बहागे यह बच्चे गुंबरे है कुछ शैद कुछ ही कर रहे हैं तो बस मैं इस पलों को महफूज होग कि सनया सुह ना सिन्य हूंं तो कुछ पता नहीं है कि इन पर लोगो चार साल यहां पाप्र कर रहा हूंना स्क― कियो पता नहीं है है this कब आना हुगतों बच्चस लाप नहीं को कि पता नहीं हूं ilio क्या कर रहे व्या तो ये याव होष्टल है ना ये जुनिर उस्टल सायड सिनीर होस्टल है मैं आप लोगों को दिखाया था पहले वुथर बास्केछ ग्राउन्ड ऑन्ड है काफी खेली है मैने बास्केट तो मैं सुबह दिखा रहा था लिगन आप फिर दिखा देत秉 है ओर नहों यह हमारा म होस्टल इधर जिम है और उधर अपना अकेडेमिक अकेडेमिक ब्लॉक हुआ यह केंटीन है आगे प्रिंसिपल का निवास है उसके आगे गेस्ट्रूम है तो परणाम सभी भईयों को एक वार तुम्हें आपको बताया सभी है न बहुत समय गुजरा है इन रास्तों पर है न अच्छा लग रहा है मेरे काफी जादा न इन रास्तों पर गुजर के यह मारी केंटीन है